भिवानी में नरेंद्र modi ने kuldeep bishnoi के दोनों बंधे हाथ पकड़कर क्या कहा? rahulgandhi के दाएं बाएं ओर बैठे राव दान सिंह और kiranchoudhary की नोकझोंक किस बात पर रही? मनोहर लाल खट्टर के पूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल और भजनलाल पर टिप्पणी से अलग नरेंद्र modi का अनुभव कैसा रंग ला रहा है? modi की भजनलाल व बंसीलाल के लिए तरफदारी मनोहर लाल खट्टर पर कैसे भारी पड़ सकती है? क्या kuldeep bishnoi के सितारे आसमान छूने वाले हैं? क्या kiranchoudhary का कोई नया बड़ा फैसला चौंकाने वाला है? क्या मनोहर लाल खट्टर चार जून के बाद haryana सरकार की क्रीज से बाहर होने वाले हैं? क्या चार जून के बाद haryana में दो डिप्टी सीएम दिखाई देने वाले हैं और haryana को भाजपा में एक ऐसा प्रदेशाध्यक्ष मिलने वाला है जो मनोहर लाल खट्टर को बेचैन कर देगा? इन सारे सवालों के साथ फिलहाल haryana में मतदान प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब नेताओं को और पार्टी समर्थकों को अपने आकाओं की जीत को लेकर बेसब्री से इंतजार है। ये आप सब जानते हैं कि haryana में चुनाव प्रचार के लिए नरेंद्र modi से लेकर rahulgandhi, प्रियंका गांधी, अमित शाह व jp नड्डा से राजनाथ तक चुनाव प्रचार में पहुंचे। अब चुनाव परिणाम चार जून को आना है। ये परिणाम सिर्फ चुनाव का नहीं बल्कि hisar, भिवानी, करनाल, रोहतक व सिरसा में बड़े-बड़े घटनाक्रमों को भी साथ लाने वाला है। सबसे पहले बात करें उस वक्त की जब भिवानी में नरेंद्र modi ने kuldeep bishnoi के करबद्ध हाथों को पकड़कर कुछ कहा था। kuldeep bishnoi को नरेंद्र modi की ओर लेकर गए haryana के मुख्यमंत्री नायब सैनी भी मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। ये भी बता दें कि नायब सैनी के kuldeep bishnoi से रिश्ते उतने ही बेहतर हैं जितने kuldeep bishnoi से मनोहर लाल खट्टर के रिश्ते बदतर हैं। खैर, उस वक्त नरेंद्र modi ने kuldeep bishnoi से चार जून के बाद दिल्ली आने का न्योता दिया था। इस न्योते के मायने इतने बड़े कि मतदान में महज तीन दिन पहले kuldeep bishnoi को इतनी ऊर्जा से भर दिया कि अपने कार्यकर्ताओं को जी जान से जुटने वोट डालने और डलवाने के लिए मैदान में उतार दिया। kuldeep bishnoi खुद भी पूरे परिवार के साथ आदमपुर के एक छोर से दूसरे छोर तक भरी दोपहरी में निकल पड़े। रात दिन मेहनत का आदमपुर में भाजपा प्रत्याशी के लिए लीड का बंदोबस्त करने के भरसक प्रयास किए गए। नरेंद्र modi का kuldeep bishnoi को दिल्ली आने का न्योता एक बड़ा भूचाल लाने वाला है। चर्चा यह कि haryana में खाली पड़ा प्रदेशाध्यक्ष का पद kuldeep bishnoi की झोली में जा सकता है। इसका कारण यह भी कि नरेंद्र modi ने kuldeep bishnoi से कहा कि 2014 वाला कर्ज उतारने का समय अब आ गया है। अनुमान यह कि भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए kuldeep bishnoi उस वक्त congress में haryana प्रदेशाध्यक्ष के लिए प्रबल दावेदार थे, परंतु भूपेंद्र हुड्डा की अनिच्छा से kuldeep bishnoi की इच्छा पूरी नहीं हो पाई, जिससे रुष्ट होकर भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। यहाँ भी बड़ा पद दिए जाने का भरोसा लंबा होता चला गया। kuldeep bishnoi और मनोहर लाल खट्टर के बीच आदमपुर विकास और ख़ास तौर पर पांच गांवों को लाल डोरे में बाहर करने की मांग को लेकर तनातनी इतनी बड़ी कि जग जाहिर हो गई। अब नरेंद्र modi को दिल्ली बुलावे से kuldeep bishnoi को कुछ बड़ा हाथ लगने की चर्चाएं जोरों पर हैं, जो मनोहर लाल खट्टर को विचलित कर सकती हैं। अब बात करें kiranchoudhary की, तो rahulgandhi से रावदान सिंह की शिकायत पर rahulgandhi के रिस्पॉन्स से पूरी तरह क्षुब्ध हैं। चर्चा यह है कि चार जून के बाद भिवानी महेंद्रगढ़ सीट पर जीत हार का परिणाम एक नई खिचड़ी पर फैसले की ओर बढ़ सकता है। चार जून के बाद ही बिना नाम लिए भजनलाल पर टिप्पणी करने वाले मनोहर लाल खट्टर को भिवानी में बंसीलाल की बतौर मुख्यमंत्री टीचरों के तबादले पर दिए गए बयान की कीमत भी चुकानी पड़ सकती है। kuldeep bishnoi के कट्टर समर्थक मनोहर लाल खट्टर की टिप्पणी को कतई भूलने को तैयार नहीं है। दूसरी ओर नरेंद्र modi का kuldeep bishnoi से यह कहना कि उनके पिता भजनलाल से काफ़ी मैत्री भाव था, काफ़ी बार मिलना होता था और बंसीलाल के साथ अपने अनुभव को साझा कर एक नई लकीर भी नरेंद्र modi खींच कर चले गए।
चर्चा यह है कि चार जून के बाद haryana भाजपा का कुनबा कई और धुरंधरों से मालामाल होने वाला है, जबकि haryana की सियासत से मनोहर लाल का हस्तक्षेप कम होने के कयास भी पूरी तरह से लगाए जा रहे हैं। अगर ऐसा हुआ तो भाजपा की इस पिच पर अनिल विज फिर से उतर सकते हैं। अनिल विज की वापसी डिप्टी सीएम के रथ पर सवार भी हो सकती है। ऐसा भी माना जा रहा है दूसरे सरकार को विधानसभा चुनाव तक बचाए रखने की मशक्कत में एक बार फिर जननायक जनता पार्टी के लिए भाजपा सियासी कपाट खोल सकती है। कहा जाता है कि राजनीति में सब कुछ जायज और संभव है, तो haryana में चंद माह के लिए दो डिप्टी सीएम भी संभव हो सकते हैं। इन संभावनाओं पर गौर किया जाए तो चार जून के बाद केवल चुनावी परिणाम ही नहीं, बल्कि haryana की सियासत में भी बड़े उलटफेर की संभावनाएं जताई जा रही हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अपनी राय जरूर साझा करें। pageatnoon channel subscribe नहीं किया है तो ज़रूर करें। शुक्रिया।